समस्या अगर बहुत बड़ी है तो उसका समाधान भी उतना ताकतवर होना चाहिए। बनते बनते काम अगर बिगड़ जाते हैं, समझ नहीं आ रहा करे तो करे क्या? अभी तो चीज़ें सोची थी कि अभी हो जाएगी, लेकिन एंड मोमेंट पे कट गई। अगर घर से बीमारियों का दौर खत्म होने का नाम नहीं ले रहा तो कुछ तो गड़बड़ होगा। आप, आपने कभी नोटिस किया चलते फिरते चोटें लग गई, हाथ कट गया, सब्ज़ी काट रहे थे बार बार हाथ कट रहा है, हाथ बार बार जल रहा है, अचानक से मंदिर का जो कपड़ा था वो कहीं ना कहीं जल गया, ये मंगल बद की निशानी है। रिश्तों, रिश्ते जो कहते हैं ना खून के ताल्लुकदार थे, वो कहीं ना कहीं आपका साथ छोड़ते चले जा रहे हैं। गलती चाहे आपकी हो, गलती चाहे उनकी हो, खून के ताल्लुकदार अगर रिश्ता तोड़ते जा रहे हैं तो ये मंगल बद की निशानी है। आपने मेहनत बहुत करी, रिज़ल्ट कुछ ना मिला, चलो रिज़ल्ट मिल गया, मान लिया रिज़ल्ट मिल गया। क्या हुआ, एक सिचुएशन ऐसी पैदा हुई कि कहते ना वही हालात खड़े हो गए, पूरे समृद्ध परिवार को आग लगाने का काम करता है मंगल बद, मंगल दोष। तो अगर ये चीज़ कहीं ना कहीं है तो फिर संभल जाओ, उपाय कर लो। अब कितने लोग बोलते हैं शैना दीदी आप ये बताओ कि आपकी तो इतनी हॉरर स्कोप है, तो आप कैसे निपटते हो, आप क्या क्या करते हो? जो चीज़ आज आपको मैं बताने जा रही हूँ, ये वाकई कह के चल रही हूँ, थोड़े दिन बाद ना ये चीज मैं कंटिन्यूटी में 21 दिन लगातार लगातार करती हूँ। हो सकता है थोड़ा मुश्किल लगे, लेकिन कहते हैं ना ज़िंदगी मुश्किल हो जाए वो नहीं चाहिए, वो नहीं चाहिए बाबा, है ना। सर पे अगर जिम्मेवारियाँ बहुत है ना, तो इसमें हमें क्या करना पड़ेगा, हनुमान जी का दामन पकड़ना पड़ेगा, मंगल को कहते हैं ना उठाना पड़ेगा, उठ जाएगा। हाँ जी बिल्कुल हंड्रेड परसेंट। बस जो चीज बोलूं फिर उसको कहते हैं ना आंधी है तूफान है जो मर्जी, उसको छोड़ोगे नहीं। अगर लगातार लगातार कर दोगे, भूमि दोष है, भूमि से जिस दिन से प्रॉपर्टी खरीदी है कहीं ना कहीं कहते हैं ना चीजें खराब होती चली जा रही है। ये शनि की भी दिक्कत है, ये मंगल की भी दिक्कत है। मंगल को तो कम से कम ठीक करो, आज मंगल की तो चीजें बताने जा रही हूँ। तो कौन से ऐसे ज़बरदस्त उपाय से हो जाएगा बेड़ा पार, बदल जाएगी दशा की दिशा, पक्की बात है, जानेंगे हम इस वीडियो में। लेकिन इससे पहले नमस्कार दोस्तों, मैं SHAEINA SETH, कैसे आप दोस्तों? मेरे के माध्यम से मेरी हर कोशिश कि आपकी ज़िंदगी बेहतर, सुंदर, माइंड ब्लोइंग, मन ब्लास्टिंग ठा बन जाए ज़बरदस्त वाली। कैसे हो मेरे पाशा लोगों? आपको एक छोटी सी चीज बताती हूँ। अगर पहले भाव, चौथे, सातवें, आठवें, बारहवें भाव में भी मंगल है ना, तो इस चीज को कर लेना। ये पाखंड की दुकानें आपको बोलेंगी कि जी मंगल शांति कराओ, ये कराओ, वो कराओ। आपको लगा आपने कुछ किया है, सच्ची कहूँ तो आपने कुछ किया ही नहीं, बुरा मत मानना, फैक्ट बात है। आप मानो या नहीं मानो, मैं को कोई फर्क नहीं पड़ता। आप बस जो चीज बता रही हूँ, अगर एक परसेंट भी कहते हैं ना SHAEINA SETH पे विश्वास है तो कर दो। अब पहली बात तो अगर आपके काम बिगड़ रहे हैं, बीमारियों का दौर घर से जा नहीं रहा, कभी कोई बीमार हो रहा है, कभी कोई बीमार हो रहा है, अचानक से नुकसान हो रहे हैं, अचानक से काम बिगड़ रहे हैं, जो प्लानिंग कर रहे हो वो कहीं ना कहीं चौपट हो रही है, तो कुछ तो गड़बड़ है, ये मंगल की गड़बड़ है, ठीक है। अब क्या करोगे, अब आपने क्या करना है, लाल कपड़े में, लाल वस्त्र में, लाल मसूर की दाल, गुड़, लाल चंदन, ये बांध के अब आप क्या करोगे, इसके साथ में गुड़ के पराठे बना दो, गुड़ के पराठे, गुड़ डालकर पराठे बना दो और मीठे चावल बना दो, उसमें थोड़ा सा केसर और शहद मिलाकर, थोड़ी हल्दी मिलाकर मंगलवार को जरूरतमंद में इसको बांटना शुरू कर दो, इसको देना शुरू कर दो। मंगलवार मंगलवार मंगलवार, लगातार अगर मंगलवार कर दिया, क्या हो सकता है दूसरे मंगलवार तक ही दिख जाएगा परिणाम, कुछ ना कुछ तो वो कहती है ना मूवमेंट दिखेगी, पर मूवमेंट फिर बोलूंगी, मूवमेंट तभी दिखेगी जब अपना अपनी मशीनरी चलाओगे। मशीनरी कौन सी? आपकी खुद की। अगर बैठे रहोगे, किस्मत आपका वेट कर रही, आप किस्मत का वेट कर रहे, तो क्या बोलेंगे अभी? तो आपको
जो वो कहते हैं हथियार है।
वो छोड़ना नहीं, फिर फिर उसके बाद कॉल जॉब देख रहे हो, कॉल करने शुरू कर दो, ये कर दो, वो कर दो, क्लाइंट से बातें करनी शुरू कर दो, एक बार फोन नहीं उठाएगा, दो बार फोन नहीं उठाएगा, तीसरी बार तो उठाएगा ही उठाएगा, कोई ऐसी बात नहीं। दूसरी चीज बताती हूँ, अगर वाकई में कहते ना हाथ खड़े हो गए, बाप रे बाप क्या करें, बदनामी भी हो रही है। हमारे घर का जो वास्तु है वो साउथ, साउथ किसका होता है? फेम का होता है। साउथ ईस्ट होता है शुक्र का स्थान है, साउथ ऑफ साउथ ईस्ट जो है वो मंगल का स्थान है। यहां पर अगर कोई डिफेक्ट आ जाए, अब डिफेक्ट कैसे, जैसे बाथरूम आ गया, यहाँ पर आपने स्टोर रूम बना दिया, आपने स्टोर रूम बना दिया तो शनि स्थापित कर दिया, मेहनत खूब कराएगा, देगा कुछ नहीं, फैक्ट बात है। अगर आपका टॉयलेट आ गया तो अग्नि कोण में आपने जल का वो कहते ना स्थान बना दिया तो आग बुझ जाएगी। जो नॉर्थ का स्थान है, जो जल तत्व है, जहां पर आपने मौके भी आपको नहीं मिल पाएंगे, क्योंकि जब एक जोन को आप डिस्टर्ब करते हो किसी दूसरी जोन के वो कहते हैं ना तत्व को उधर रख कर उधर स्थापित करके, तो जो वो वाला स्थान भी है ना, जैसे अगर नॉर्थ किसका हो गया जल तत्व, वो क्या करता है, मौके देता है। हर एक इंसान को चाहिए मुझे एक मौका मिल जाए कि मैं अपना कहते हैं ना जो मेहनत करी, मैंने हमेशा आपको बताया, वो कहते हैं ना दुनिया को दिखा पाऊं। मौके अपॉर्चुनिटीज भी खत्म होती चली जाएगी। फैक्ट, तय बात है, तय बात है। ये आपने आज तक सुना नहीं होगा, पर मैं आपको एक बात कह रही हूं, अब सबसे पहली चीज आपने पता है क्या करना है, उस साउथ ऑफ साउथ ईस्ट में, जब साउथ ऑफ साउथ ईस्ट अच्छा होता है ना, आपके अंदर एक बल आता है। ऐसे नहीं कि मंगल बद लोगों के जिंदगी में प्रॉब्लम नहीं आती, प्रॉब्लम बहुत आती है, प्रॉब्लम बहुत आती है, लेकिन उनके अंदर वो क्षमता होती है कि हर प्रॉब्लम से वो फाइट कर जाते हैं, फाइट। वही आपके अंदर स्पिरिट होनी चाहिए, सीधी सी बात है। आपने क्या करना है, अपने साउथ ऑफ साउथ ईस्ट को, है ना, घोड़े लगा दो, घोड़े तो भैया लगा दो ना, लगा दो, घोड़े लगा दो। घोड़े के साथ साथ जो चीज जो सूर्य को उजागर करेगी वो क्या है, एक आपने मिट्टी का दीपक लेना है, उसके अंदर चमेली का तेल डालना है, कलावे की बाती बनाकर उसको जला दो। वाकई क्या क्या कर चल रही हूँ ना, आँसू कहते हैं ना, कई बार ऐसी सिचुएशन हो जाती है इंसान खून के आँसू रोता है, उसको समझ नहीं आता कि क्या हो रहा है, मैं, मैं क्या करूँ और करूँ तो करूँ क्या। अगर वाकई अगर ऐसे हालात आ गए ना, बदनामी भी हो रही है, आपके ऊपर इल्जाम भी लग रहे हैं, जो आपने नहीं किया आपके ऊपर वो इल्जाम लग रहे हैं। और मैं क्या बोलूं, कर कई घरों में तो गाली गलौज मारपीट तक बात चली जाती है, इतनी भयंकर क्या आपको बोलूं। रात को दो बजे उनके घर के बाहर अगर आप खड़े हो जाओगे आपको चिल्लाहट की ऐसे तोड़ फोड़ की आवाजें आ रही होंगी। अगर बाई चांस आपके ये हालात है ना, तो सच मान के चलना, आपका काम बन जाऊँगा। आप मेरे को सच्ची कह रही हूँ, आप मेरे को कुछ दिन में बोलोगे SHAEINA जी बात बन गई, हो गया काबू में चीजें। क्या करोगे आपने उधर वो दीपक जलाना है, चमेली का कलावे की बाती बनाकर, मैं कहती इक्कीस मर्तबा इक्कीस बारी बजरंग बाण का पाठ पढ़ना शुरू कर दो वो दीपक जला के। कहते हैं ना आपका मंगल कितना खतरनाक है, खतरनाक है। ये मंगल दोष ही होता है। जब कहते हैं ना काली ऊर्जा भी हमको जकड़ती पकड़ती है, हमेशा समझा एक गली से तो सैकड़ों लोग जा रहे हैं, लेकिन कुछ लोगों को क्यों चीजें जकड़ जाती है, आँखें बारी बारी हो जाती है, बॉडी में जान नहीं होती, चिड़चिड़ापन, डर, घबराहट, लोग कटते जाएँगे। आप ये तो करो कम से कम। अगर वाकई में बाप रे बाप ऐसी चीजें आ रही हैं, ऐसा इक्कीस, इक्कीस दिन का, इक्कीस दिन का करना है, मात्र इक्कीस दिन में आपका, आप खुद देखोगे चमत्कार को नमस्कार, ये है चमत्कार को नमस्कार। लेकिन एक चीज है, क्या कहती हैं, एक वक्त खाना खाना है, एक वक्त शाम का खा लो, कोई भी एक वक्त पकड़ लो, लेकिन एक वक्त ही खाना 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 है। फिर ये नहीं कि सुबह चाय भी पी रहे हो, फिर पराठे भी खा रहे हो, दोपहर को भी ये कर रहे हो। इसकी शर्त ही यही है, इसकी शर्त ही यही है कि एक बार खाना खाना है, एक बार खाना खाओ। और मैं तो कहती हूँ इक्कीस दिन के लिए भूमि शयन भी शुरू कर दो।
ज़मीन पे ज़मीन पे चद्दर चद्दर पे आप। और अगर इसका और कहते हैं ना, जब मंगल बद होता है तो राहु के भी इलाज करने चाहिए, है ना? क्योंकि वो राहु को भी खराब करता है। और राहु अगर बद नेचर पे है तो मंगल के इलाज करो। तो चद्दर पे अगर रेती बिछाकर सो सो जाओगे तो राहु भी काबू में आ जाएगा। रेती, सैंड। क्या बोले? इसमें आपने क्या कर दिया? पतरी टेवे के जो वो दोष थे उसको भी काबू में किया। आपने अपने वास्तु को भी, वो कहते हैं ना जो शास्त्रों में चीज़ें हैं, आपने उसका भी पालन कर दिया। इससे बेहतर बात और क्या होगी, खुद ही बताओ। ठीक है जी, आज के लिए इतना ही। वो क्या कहते हैं, अंतर्मन हीलिंग पे मैंने उस दिन वीडियो नहीं डाली थी, आज वो आने वाली है। क्या चीज़ ऐसी है जो पत्री के कथन को फेल करती है, वो वाली चीज़ आने वाली है, वो ज़रूर देखें। ठीक है, जिस चीज़ पे वीडियो बनाऊं अब मैं बनाऊँगी। एस्ट्रो वास्तु और वास्तु प्रोफेशनल कोर्स की रजिस्ट्रेशन ऑन है अब मार्च वाले बैच के लिए। फेब वाले बैच आई थिंक वो फुल हो गया। मार्च के लिए जो जो रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं मेरे को व्हाट्सअप कर देना। आप अपना घर का करना चाहते हो, खुद सीखो, खुद करो, और कल को क्या पता ये हो सकता है आपका प्रोफेशन बन जाए और बंदों को राइट गाइड करो। सीधी बात है। ठीक है जी, चैनल को सब्सक्राइब करो, मेरा दिल अपने दिल से जोड़ लो, वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, इसलिए करो सबकी जिंदगी ठा हो जाए। ओके then, bye bye, नमस्कार।